स्वागत है आप सभी का Medic Knowledge यूट्यूब चैनल पर। प्यारे मित्रों, आज के वीडियो में हम पूरी बात करेंगे M P P N S T 2022 के Result के बारे में और साथ ही साथ बात करेंगे उन छात्रों के बीच जो डाउट है, जो बहुत सारे छात्रों के बीच जो डाउट चल रहा है कि GNM के एग्जामिनेशन को लेकर कि Exam जो है कब तक होने के प्रोबेबिलिटी है, यानी कि GNM फर्स्ट ईयर और GNM सेकेंड ईयर और GNM थर्ड ईयर के जो Exam है वो कब तक होंगे। ओके, और बात करेंगे कि जो जांचें हो रही हैं डिप्लोमा कोर्सेज की, वो जांचें क्या फिर से होंगी क्या, या फिर इसी जांचें को जो है पूरी पूरा किया जाएगा। ये भी बहुत से छात्रों का जो बीच में डाउट है, बहुत से छात्रों का जो मन में डाउट है कि सर जो जांचें हैं इस पर बातें आ रही है कि जो जांच है इसको कैंसिल करके फिर से जांच किया जाएगा, या क्या पूरा बात है। जो कुछ लोग हैं वो आधी बातें को अफवाह फैला देते हैं, पूरी बात नहीं बतलाते हैं। तो आज के वीडियो में हम आपको पूरी बात बतलाएंगे pnst के बारे में और एग्जामिनेशन कब होंगे, और साथ ही साथ जो है आपकी जो जाँचें हो रही है, जो फर्जीवाड़ा हो रहे हैं, जो सीबीआई के जो अधिकारी गिरफ्तार हो रहे हैं, उन लोगों के बारे में जो है आज के वीडियो में हम बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं इस वीडियो को और जानते हैं पूरी बात क्या है। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप इस चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा ताकि हमें भी कुछ मोटिवेशन मिलते रहे, आगे के वीडियो जो है और भी अच्छी तरीके से मैं बना सकूँ। तो चलिए सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं pnst के बारे में, यानी कि pnst 2022 का जो Result रुका हुआ है वो Result कब आएगा। pnst का जो Result है वो पिछले दो सालों से लगभग जो है हो चुके हैं, Result आने के लेट हो चुके हैं, मतलब वो दो साल से जो है आपका Result जो है अभी तक नहीं आया है, जिसको लेकर आप सब जो है काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। हालांकि उन्नीस मई को जो उन्नीस मई का जो बहुत सारे जो छात्राएं थी वो डिप्टी सीएम जी से क्या की थी, मुलाकात की थी उनकी आवास पर। जो श्री मान श्री राजेंद्र शुक्ला जी जो थे डिप्टी सीएम मध्य प्रदेश के, उनसे जो है बहुत सी छात्राएं जो है वहाँ पर उनसे बातचीत की और उन्होंने अपने Result को लेकर, Result डिक्लेयर करने को लेकर जो है उन्होंने कुछ बातें उनसे कही और उन्होंने भी जो डिप्टी सीएम है श्री राजेंद्र शुक्ला जी, उन्होंने भी Result डिक्लेयर करने के लिए जल्दी आने के लिए जो छात्राएं हैं उनकी जो है उनको बोले कि आपका Result जो है बहुत जल्द आ जाएगा। और उन्होंने ये भी बताया है कि जो आपका एग्जामिनेशन जो Result है आपका वो पहले आपका Result आएगा, उसके बाद जो है नया सीजन में जो एग्जामिनेशन, नया सीजन का जो एडमिशन होने वाले हैं, एग्जामिनेशन होने वाले हैं pnst के लिए, उसका एग्जामिनेशन बाद में होंगे। पहले जो है पिछले का Result डिक्लेयर होगा, उसके बाद जो है आगे वाले छात्रों का जो है एग्जामिनेशन होंगे, फॉर्म फिलअप होंगे। ओके, तो एक सवाल यहाँ पर यह उठता है कि क्या डिप्टी सीएम जी जो हैं उन्होंने कह दिया तो क्या आपका Result आ जाएगा, क्या सच में Result आ जाएगा आप लोगों का? डिप्टी सीएम जो है कह दिए तो, कहने को तो श्री प्रधानमंत्री जी भी बहुत कुछ कहते हैं, तो क्या वो सारी बातें जो है हो जाती हैं? जी नहीं दोस्तों, अभी जो है आपका Result जो है डिप्टी सीएम को कहने से नहीं आएगा। आपका जो Result है वो उसके रिगार्डिंग जो है कैसे चल रहा है हाई कोर्ट में, आपको हम पिछले भी बताए थे। और इकतीस मई को जो है मई चल ही रहा है, इकतीस मई को दो चार दिनों में जो है आपका हाई कोर्ट में हियरिंग होने वाला है, उस पर बहुत से छात्रों का ध्यान रहेगा कि हियरिंग में हाई कोर्ट के जो हाई कोर्ट के जो क्या आदेश आते हैं pnst के Result को लेकर। ओके, तो आप लोग जो है इकतीस मई तक इंतजार कीजिए, इतना दिन तो इंतजार किया ही है, और इकतीस मई तक जो है आप लोग इंतजार कीजिए अपने Result के लिए। इकतीस मई के लिए कुछ फैसला आता है कि नहीं, क्योंकि जितने भी जो केसेज हैं जो नर्सिंग फर्जीवाड़ा से लेकर वो हाई कोर्ट ने ही जो है क्लियर इशू किया है Result डिक्लेयर करने के लिए, एग्जामिनेशन कराने के लिए। जो छप्पन कॉलेज जो छात्र थे जो सुप्रीम कोर्ट में केसेस चल रहा था उसका भी जो है हाई कोर्ट ने ही जो है उसको जारी किया था कि इनका भी एग्जामिनेशन कराया जाए। तो आप लोग जो है इकतीस मई तक इंतजार कीजिए, उसके बाद आपको पता चलेगा कि आपका जो है Result कब तक डिक्लेयर किया जाएगा। ओके, तो अब हम बात कर लेते हैं GNM को, GNM के जो छात्र हैं उनको एग्जामिनेशन को लेकर। GNM first year, second year और थर्ड ईयर के जो छात्र हैं उनका एग्जामिनेशन कब तक होगा। pnst वाले छात्र तो समझ गए होंगे कि आपका एग्जामिनेशन कब तक, आपका Result जो है कब तक आएगा, क्योंकि अभी कोई, कोई आइडिया नहीं है कि आपका Result कब आएगा। हालांकि बहुत से छात्र एक कमेंट करें कि सर हमारा जो है Result आएगा या नहीं, तो इकतीस मई तक आप लोग इंतजार कीजिए। इकतीस मई को एक वीडियो बनाऊंगा pnst को लेकर कि क्या कुछ जो है हाई कोर्ट में कहा गया है। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं gnm के एग्जामिनेशन को लेकर। जो GNM first year, second year, third year के जो छात्र हैं उनके एग्जामिनेशन को लेकर जो है हम बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपका जो एग्जामिनेशन है अभी इसलिए रुका हुआ था क्योंकि अभी जो है सभी छात्रों का जो है Result डिक्लेयर नहीं हुआ था। लेकिन अभी भी एक सौ नौ कॉलेज ऐसे हैं जिनका जो है Result डिक्लेयर नहीं हुआ है, gnm वालों को कह रहे हैं। जो कॉलेज अपने छात्रों का इंटरनल मार्क्स काउंसिल को नहीं भेजे उनका Result जो है अभी तक डिक्लेयर नहीं हुआ है। तो काउंसिल ने भी कह दिया कि उन छात्रों का जो है Result डिक्लेयर नहीं हुआ है वो कॉलेज जो है वो समझे क्या होगा उनके लिए, क्योंकि काउंसिल ने दो बार जो है उनको नोटिस थमा दिया है कि आप लोग जो है इंटरनल मार्क्स भेजिए, लेकिन उसके बावजूद भी जो है अभी तक इन कॉलेज जो है छात्रों का इंटरनल मार्क्स नहीं भेजे हैं। ओके, तो आपको हम बता दें कि आपका जो एग्जामिनेशन है, कुछ लोग कह रहे थे कि जो जांचें चल रही है इसके लिए रुकी हुई है, तो जांचें में भी घोटाला होने लगे। एक तो नर्सिंग घोटाला पहले से था, लेकिन अब जो जांच कर रहे हैं जो अधिकारी, वहीं घोटालेबाज निकल गए, वहीं जो है घोटालेबाज निकल गए। वो क्या किया कि उन्होंने किसी कॉलेज को सूटेबल करने के लिए जो है पैसों लेकर अनसूटेबल कॉलेज को जो है सूटेबल की लिस्ट में जारी करने के लिए सोचे, लेकिन क्या हुआ कि वो पकड़े गए, उनको सीबीआई के अधिकारी नहीं पकड़ा है। हालांकि उन पर कार्रवाई चल रही है। मुख्यमंत्री जी का एक बयान भी कल आया था कि जो अधिकारी जो धांधली कर रहे हैं, जो फर्जी कॉलेजों को मान्यता देने के लिए कुछ पैसों लिए हैं, उनको जो है जल्द से जल्द बर्खास्त किया जाएगा। और ये बढ़िया भी है, एक अच्छा कदम जो है मुख्यमंत्री जी के द्वारा उठाया गया है। तो हम मेन मुद्दे पर बात करते हैं Result को लेकर, Result कब तक आएगा। तो देखिए दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि जो जांच चल रही है वो तो चलते रहेंगी। ओके, तो आपका जो एग्जामिनेशन है वो रुकेंगे नहीं, आपका एग्जामिनेशन होंगे, लेकिन जो जांच है, जो सीबीआई है वो अपना काम तो कर रही थी, लेकिन अब तो काम जो है कुछ दिन और लेट होंगे। ओके, तो आपका जो एग्जामिनेशन है वो एग्जामिनेशन लगभग दो महीने, दो महीने में हो जाएंगे। अभी जो है मई चल रही है, तो जून जुलाई तक जो है आपका एग्जामिनेशन होने के चांसेस है, जुलाई तक जो है आपका एग्जामिनेशन हो जाएंगे। ओके, जो जांचें चल रही है, जो सीबीआई काम कर रही है वो अपना काम कर रही है, लेकिन काउंसिल भी जो है अपना काम करेगी, वो एग्जामिनेशन अभी कराएंगे। वो तो रुके हुए थे Result के खातिर, उसके बाद जो है जो कुछ भी होगा वो काउंसिल लिखेगा, जो कुछ भी ऑर्डर आता है कोर्ट से वो काउंसिल को थमाया जाएगा। हालांकि अभी जो है आपका एग्जामिनेशन कराए जाएंगे, जुलाई तक आपका एग्जामिनेशन हो जाएंगे। और बहुत से छात्रों का जो सवाल है कि जो, जो कॉलेजों को, जो फर्जी कॉलेज थे उनको पैसों लेकर सूटेबल में जो सूटेबल कॉलेज में जो शामिल किया गया, तो क्या उनका जांचें फिर से होगी या फिर सभी कॉलेज की जांचें फिर से होगी? तो जी नहीं दोस्तों, आप सभी को हम बता दें कि आपका जो है डिप्लोमा कोर्स की जो जांचें हो रही है, चाहे जो bscnursing जो जांचें हुई है, जो कॉलेज का जाँच उन फर्जी अफसरों के द्वारा किया गया है, जो पैसों लेकर जो सूटेबल कॉलेज में अनसूटेबल को शामिल करते थे, फर्जी अफसर कहें उन लोगों को, अधिकार फर्जी अधिकारी कहें उन लोगों के द्वारा जो जाँचें की गई है, सिर्फ उन कॉलेजों का जो जाँच है वो फिर से किया जाएगा। या छात्र नेता रवि परमार जी के द्वारा कहा गया है कि जो फर्जी ये जो है रवि परमार, वो हाई कोर्ट में अपील करेंगे कि जो जो फर्जी अधिकारी के द्वारा जो कॉलेज की जांच की गई है वो कॉलेज का जो जांच है वो फिर से किया जाए। हालांकि सभी कॉलेज की जांच जो है फिर से नहीं होंगे, जिनका हो गए हो गए हैं, लेकिन जो फर्जी अफसरों के द्वारा जो जाँच की गई है उसको जो है वो फिर से जाँच कराने की अपील करेंगे। तो दोस्तों ये रही पूरी बात। आपका जो GNM का एग्जामिनेशन है वो जुलाई तक हो जाएंगे, आप लोग चिंतित रहिए और अपना पढ़ाई करते रहिए, ओके। और pnst वाले छात्र हैं उनका Result के लिए इकतीस मई तक आप लोग वेट कीजिए। इकतीस मई को क्या होता है, ऐसा नहीं कि मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री जी ने कह दिया तो आपका Result जो है जारी कर दिया जाएगा, ओके। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ शेयर भी कर दीजिएगा, ओके। Thank you.